इस वीडियो में दोस्तों आपको मैं दिखाऊंगा मेरे जो पौधे हैं जो फूल देने वाले हैं, इनको मैंने एक अलग जगह पे रखा हुआ है। आपके मन में भी यही विचार आ रहा होगा कि इनको सभी को इकट्ठा क्यों रख दिया है, क्योंकि पहले अगर आपने वीडियोस देखी होंगी उसमें मैंने अलग-अलग जगह पे इन सभी को रखा हुआ है। दरअसल हमारे यहाँ पे कुछ दिन पहले जो बारिश है बहुत ज़्यादा तेज़ बताई गई थी जब मैंने ये वीडियो शूट करी है, और उस वक्त हमारे यहाँ पे ओले भी पड़ने थे, तो इसलिए मुझे लगा था कि ये सब चीज़ें हो सकती हैं, इसलिए मैंने ग्रीन नेट के नीचे कुछ पौधे रखे और जिनमें ज़्यादा फूल अच्छे तरीके से खिले हुए थे उनको बिल्कुल छत के नीचे रख दिया जहाँ पे बारिश भी ना हो। और यहाँ पे आप देखें सभी मैंने पौधे इकट्ठे करे हुए हैं। और ये क्योंकि दोस्तों हमने इतनी ज़्यादा मेहनत करी रहती है, तीन महीने हम इनकी केयर करते हैं, सब चीज़ें करते हैं, पर एकदम से जब बर्फ़ के ओले पड़ते हैं या फिर बारिश होती है तो बिल्कुल पौधे ख़राब हो जाते हैं और बिल्कुल भी खिलते नहीं हैं। इसलिए ये सब चीज़ें करनी मेरे लिए ज़रूरी थी। और आप देखें यहाँ पे सब रेनेंकुलस हैं, डेलिया हैं, जिनके ऊपर अभी फूल आने वाले हैं, सभी को मैंने यहाँ पे रखा हुआ था। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑस्टियोपर्मम पड़े हैं मेरे, रेनेंकुलस पड़े हैं, जेरेनियम है, सनरेरिया है। क्योंकि इनके जो फूल हैं बहुत छोटे होते हैं, जो सनरेरिया हो गया तो इनके ऊपर थोड़ा बहुत भी कुछ और चीज़ जैसे हम वेट डालेंगे तब ये पौधे के फूल टूट जाते हैं। ऐसे ही जो रेनेंकुलस है इनके जो फूल हैं बिल्कुल जैसे अच्छे तरीके से फुली डबल होते हैं, इसमें अगर पानी रुकेगा तो बहुत जल्दी से जो फूल है गलना शुरू कर देंगे। तो मैंने वीडियो के बाद में इनको तुरंत अंदर रख दिया था और ये सभी मैंने ग्रीन नेट के नीचे अभी रखे हुए थे। और यहाँ पे देखें कितने बढ़िया तरीके से सभी फूल खिल रहे हैं। और रेनेंकुलस में आप देखें मेरे पास बहुत सारे कलर्स हैं, इसके लिए मैं अलग से वीडियो भी बनाऊंगा और साथ के साथ बताऊंगा भी ज़रूर कैसे आप इससे ज़्यादा अच्छे फूल पा सकते हो। मैंने इस पर कुछ गलतियों से सीखा है जो मैं आपको बताऊंगा। और ये मेरे पास सनरेरिया है, जैसे मेरे पास पहले वाले जो बीज के द्वारा ग्रो करे थे और ये मैं नर्सरी से लेकर आया था, मुझे थर्टी रुपीज़ पर प्लांट पड़ा था और मुझे बहुत बढ़िया तरीके से फ्लावरिंग मिली है। और ये दोस्तों हमारे पास हैं ऑस्टियोस्पर्मम, और इनको डेजी भी बोला जाता है। इसमें ज़्यादातर जो कलर है आपने देखा होगा ब्लू या वाइट आता है, पर ये अलग वैरायटी है, बहुत कॉस्टली इसके बीज आते हैं। अगर आपको नर्सरी से मिले तो आप ले सकते हैं। और जो ये सभी प्लांट है अभी जैसे फ्लावरिंग अच्छे तरीके से कर रहे हैं, मार्च में और ज़्यादा फूल इन पे आएंगे। अगर आप ध्यान से चेक करेंगे तो आसपास पे बहुत सारी इसकी जो कलियां हैं वो अभी खिलनी बाकी हैं। और ये मेरे पास है जो फ्लॉक्स ब्लू कलर का, ये मुझे बहुत बढ़िया लगा पौधा। और इसके ऊपर जब फूल आए थे सिर्फ एक सिंगल जो स्टेम थी, पर अभी धीरे धीरे से पूरी तरह से पौधा बुशी हो रहा है। और ये आप देख सकते हो ये डबल में है, इसके फूल बिल्कुल कलांचो जैसे दिखते हैं जब पूरी तरह से खिलते हैं। ये डबल पेटल जो कह सकते हैं फ्लॉक्स है, इसकी प्रॉमिस वैरायटी है फ्लॉक्स प्रॉमिस। और इनको भी मैंने बीज के द्वारा ग्रो किया था और सितंबर से लेके अभी जाके इनका रिजल्ट मिला है। तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कितनी ज़्यादा जो हमें मेहनत वगैरह लगती है, जो करनी भी चाहिए, जिसके साथ हमें ज़्यादा बढ़िया लगता है, रिजल्ट मिलता है। नर्सरी से पौधे तो कोई भी हम लेकर आ सकते हैं, मैं भी लेकर आता हूँ, पर कुछ पौधे जो बीज के द्वारा ग्रो किए जा सकते हैं तो वो मैं करने की कोशिश करता हूँ। और यहाँ पे सभी दोस्तों डेलिया के पौधे पड़े हैं, आपको मैं दिखाऊँगा।
मेरे पास जो सभी डेलिया के पौधे हैं, जो हमारे यहाँ पे बीस दिन पहले भी ऐसे ही ओले पड़े थे, पूरे पत्ते इनके ख़राब हो गए थे और तब मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ था। जैसे आप देखें नीचे से पूरे पत्ते बिल्कुल कट गए थे, ख़राब हो गए थे। अभी इनकी जो न्यू ग्रोथ शुरू हुई है उसके साथ वो पूरी तरह से कवर हो गए हैं, अभी फूल खिलने वाले हैं। तो इस बार मैं वो गलती नहीं करना चाहता, इसलिए मैंने इनको ऐसे ही रखा हुआ है। आप खुद देखिए कितनी सारी कलियाँ हैं, एक एक पौधे पे आ रही हैं, तो इनको मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। और साथ में मेरे पास ये है रेनंकुलस जो मैंने बीज के द्वारा ग्रो करे हैं। जो आपने पहले देखे हैं वो मैं नर्सरी से लेकर आया हूँ और ये बीज के द्वारा ग्रो करे गए मेरे पौधे हैं और इनमें अभी फूल आने वाले हैं। जब इस पे दोस्तों फ्लावरिंग आएगी तो मैं डेफिनेटली आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। ये मैंने सभी अलग अलग करके लगाए हैं, इसकी वीडियो भी मेरे पास है, सभी चीज़ें मैं अपडेट के साथ दिखाऊँगा। ये सक्यूलेंट पौधे हैं और इनके ऊपर थोड़ा बहुत आप देख सकते हो पत्ते ख़राब हैं। ये सभी बीस दिन पहले जो बारिश हुई थी हमारे यहाँ उसकी वजह से पूरा असर इनके ऊपर पड़ा है। तब तो मैंने आपको दिखाया नहीं है कि ग्रीनट पूरा नीचे तक आ गया था, इतने सारे ओले हमारे पौधों पे पड़े थे। पर अच्छी चीज़ ये थी तब हमारे पौधों पे फूल बिल्कुल भी नहीं थे, एक दो फूल थे। अभी बिल्कुल फ्लावरिंग पे पौधे हैं, तो इसलिए मुझे ये सभी बचाने ज़रूरी हैं। तो सिर्फ आपको मैं दिखा रहा हूँ कैसे मैंने बचाए हैं। अभी आज भी लिखी हुई है बारिश काफ़ी जगह पे, तो आप भी ऐसे करें। जो Flowering Plants है थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ती है, इनको रख लीजिए, क्योंकि मैं बता रहा हूँ मैंने देखा है पहली बार, पिछली बार मेरे ऐसे ही पौधे सभी ख़राब हो गए थे टाइम पर जब इनके ऊपर फूल आने वाले थे। और पौधों के जो कलियाँ वगैरह हैं वो भी बहुत जल्दी से टूट जाती हैं। और इनको मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। एक छोटा सा ओवरव्यू भी है जिसमें आपको पता लग गया कि इस बार मेरे गार्डन में कौन-कौन से जो Flowering Plants हैं ज़्यादातर ब्लूमिंग करेंगे और आगे आने वाली वीडियोस में इनके बारे में अपडेट्स भी मिलते जाएंगे। और इस बार मैं यही ट्राई करूँगा कि गर्मी में भी मैं ज़्यादातर फूलों वाले पौधे ग्रो करूँ। मैं थोड़ा सा इसीलिए कम लगाता हूँ गर्मी में क्योंकि पानी देना इनको बहुत मुश्किल हो जाता है और रिज़ल्ट आता है सिर्फ अच्छे तरीके से वाटरिंग मेंटेन करने से। फर्टिलाइज़र वगैरह सभी चीज़ें सेकेंडरी हैं, प्राइमरी चीज़ है वाटरिंग। अगर उनको सही ढंग से आप पानी दोगे तब आपके पौधे बहुत अच्छे तरीके से गर्मी में भी ग्रो कर सकते हैं। तो डेफिनेटली इस बार ट्राई करूँगा थोड़े से पौधों के साथ, आपके साथ वीडियोस भी शेयर करूँगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बताइएगा ज़रूर आपको आज की वीडियो में कौन सा पौधा हमारा सबसे बढ़िया लगा। Thank you for watching.